हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में टोटल थर्टी क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। चैनल का नाम है Goal2 success। अगर आप NET, J R F, P G T, G I C या फिर ASSISTANT PROFESSOR एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं सोशियोलॉजी से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सहयोगी प्रक्रिया का एक प्रकार नहीं है? इसमें से सहयोगी प्रक्रिया का एक टाइप नहीं है ये पूछा जा रहा है। ऑप्शंस जो दिए गए हैं उनमें से है समायोजन, सात्मीकरण, प्रतियोगिता और सहयोग। सहयोगी प्रक्रिया का एक प्रकार नहीं है ये बताना है। अच्छा, सहयोगी प्रक्रिया ये क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है? अगर आया जाए, पूछा जाए कि आप लोग देख रहे हैं जैसा कि जितनी भी चैनल से पहले से लोग जुड़े हैं उनको ये पढ़ाया जा चुका है। ये क्वेश्चन आया है सोशल प्रोसेस से, ठीक है, सोशल प्रोसेस से आया है, सामाजिक प्रक्रिया से ये क्वेश्चन बना है। गिलेन एंड गिलेन ने सामाजिक प्रक्रिया के तीन प्रकार बताए थे, ठीक है। एक था समान सामाजिक प्रक्रिया, दूसरा था सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया और तीसरा था असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है सहयोगी प्रक्रिया का एक प्रकार नहीं है, तो सहयोगी प्रक्रिया के अंतर्गत आप लोगों को क्या-क्या बताया गया था? समायोजन बताया गया था, सात्विकरण और सहयोग। प्रतियोगिता नहीं बताया गया था। ये किसके अंतर्गत आ जाएगी? असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत आ जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और वेबर ने प्रतियोगिता को क्या कहा था, इससे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन बनता है कि किसने प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा को शांतिपूर्ण संघर्ष कहा है? प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा को शांतिपूर्ण संघर्ष किसने कहा है? तो मैक्स वेबर ने कहा है, ये याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। आगे देखते हैं। अब क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीयक समूह का उदाहरण है? द्वितीयक समूह, सेकेंडरी ग्रुप का एग्जाम्पल पूछा जा रहा है, कौन सा है? ऑप्शंस दिए गए हैं विद्यालय, परिवार, गांव, मित्रों का समूह। विद्यालय, परिवार, गांव, मित्रों का समूह ऑप्शंस हैं। सेकेंडरी ग्रुप का एग्जाम्पल कौन सा हो जाएगा इसमें, चलिए बताइए। सेकेंड का राइट क्या होगा? सेकेंडरी ग्रुप का निर्माण कब होता है? द्वितीयक समूह का निर्माण व्यक्ति कब करता है? अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करता है।
ऐसे ये जो ग्रुप होते हैं सेकेंडरी ग्रुप, उनमें भावनात्मकता और जो घनिष्ठता होती है उसका अभाव होता है। जो सदस्य समूह के, जो द्वितीयक समूह के सदस्य होते हैं वो अपने नीड्स, अपने स्वार्थों को पूरा करने के लिए जुड़े हुए होते हैं उस समूह से, और स्वार्थ जैसे नीड्स जो या हित हम कह लें जैसे ही पूरे होते हैं वो उस समूह से हट जाते हैं, उसके मेंबर नहीं होते हैं। अगर हम बात करें इसकी लक्षण या विशेषताओं की तो वृहद आकार होता है ऐसे समूहों का, संबंध अवैतिक संबंध होते हैं, ऐच्छिक सदस्यता होती है, अनिवार्य सदस्यता नहीं होती है, औपचारिक संबंध देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये कुछ लक्षण थे द्वितीयक समूह के। और यहाँ पर विद्यालय होगा, ठीक है, विद्यालय होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जॉर्ज सिमेल का समूह का एक द्विक एक या एकल आता है, एकल, द्विक और त्रिक के रूप में वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? समूह का जो इन्होंने क्लासिफिकेशन किया है एकल, द्विक और त्रिक के रूप में, वो किस आधार पर किया है जॉर्ज सिमेल ने, वो आधार पूछा जा रहा है। अब देखते हैं ऑप्शंस में क्या है। शारीरिक समीपता है, सदस्यता की प्रकृति है, सामाजिक संबंध है और समूह का आकार दिया गया है। तो चलिए बताइए यहाँ पर क्या होगा। UP_PGT के एग्जाम में, नेट के एग्जाम में भी ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, किस आधार पर उन्होंने समूह का ये वर्गीकरण दिया है जॉर्ज सिमेल ने। थर्ड का क्या होगा यहाँ पर, और जॉर्ज सिमेल स्वरूपात्मक संप्रदाय से संबंधित है, प्रकार्यात्मक संघर्षवादी के अंतर्गत ये आते हैं। और इन्होंने कॉन्फ्लिक्ट को ध्यान रखिएगा, संघर्ष को समाज के विकास के लिए महत्वपूर्ण तत्व माना था। कॉन्फ्लिक्ट को सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व बताया था इन्होंने, और ये प्रकार्यात्मक संघर्षवादी के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि हम लोगों ने कोजर को देखा है, है ना, संघर्ष, प्रकार्यात्मक संघर्षवादी में कोजर का नाम, तो जॉर्ज सिमेल में भी, जॉर्ज सिमेल में उनके अंतर्गत आते हैं। इसके अंतर्गत जितनी भी बातें आप लोगों को बताई जाती हैं ये सभी इंपॉर्टेंट होती हैं आपके एग्जाम्स के लिए, तो इनके भी नोट्स ज़रूर बना लिया करिए। यहाँ पर समूह का आकार होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, शोध में विश्वसनीय निर्देशन की सबसे मुख्य विशेषता कौन सी होनी चाहिए? छोटा आकार, संगठित, विधिवत प्रतिनिधित्व। विश्वसनीय निर्देशन की सबसे मुख्य विशेषता कौन सी होनी चाहिए?
फोर्थ का यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्रतिनिधित्व। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक वैदिक अध्ययन पद्धति का गुण है? केस स्टडी मेथड के बारे में बात हो रही है। गहन और सूक्ष्म अध्ययन, इकाई से संबंधित पूर्ण ज्ञान, व्यक्तिगत अनुभव में वृद्धि या फिर ये सभी। केस स्टडी मेथड के बारे में बात हो रही है, कौन सा गुण है या लक्षण है या विशेषताएँ बोल दिया जाए इसे। गहन और सूक्ष्म अध्ययन, इकाई से संबंधित पूर्ण ज्ञान, व्यक्तिगत अनुभव में वृद्धि या फिर ये सभी। यहाँ पर क्या होगा फिफ्थ का? राइट क्या होगा यहाँ पर? ये सभी आ जाएँगे, ठीक है, ये सभी आ जाएँगे, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिगत प्रलेख नहीं है? व्यक्तिगत प्रलेख नहीं है पूछा जा रहा है। सार्वजनिक संगठनों की रिपोर्ट, जीवन इतिहास, पत्र, डायरी। चलिए बताइए यहाँ पर क्या होगा? व्यक्तिगत प्रलेख नहीं है ये पूछा जा रहा है। ऑप्शंस हैं सार्वजनिक संगठनों की रिपोर्ट, जीवन इतिहास, पत्र, डायरी। राइट क्या होगा यहाँ पर? सार्वजनिक संगठनों की रिपोर्ट। बाकी सब होंगे, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, आधुनिक नौकरशाही के विकास में कौन से कारक का योगदान नहीं है? चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है वस्तु विनिमय लेन देन की अर्थव्यवस्था का विकास, मुद्रा पर आधारित अर्थव्यवस्था का विकास, प्रशासनिक कार्यों का विकास, कानून या वैधानिक गारंटियों की तर्कपूर्ण व्याख्या। आधुनिक नौकरशाही के विकास में कौन से कारक का योगदान नहीं है? सेवेंथ का यहाँ पर क्या हो जाएगा? वस्तु विनिमय लेन देन के अर्थव्यवस्था का विकास, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, डेविड हार्डीमैन संबंधित हैं सभ्यतावादी परिप्रेक्ष्य से, मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य से, उपाश्रित परिप्रेक्ष्य से या फिर संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य से। एट्थ का यहाँ पर क्या होगा? एट्थ का क्या होगा यहाँ पर?
उपाश्रित परिप्रेक्ष्य, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा तत्व सामाजिक संरचना से संबंधित नहीं है? विचार, सामाजिक प्रतिमान, सामाजिक परिस्थिति, सामाजिक भूमिका। सामाजिक संरचना से संबंधित नहीं है ये पूछा जा रहा है। विचार, सामाजिक प्रतिमान, सामाजिक परिस्थिति, सामाजिक भूमिका। सोशल स्ट्रक्चर इस शब्द का सबसे पहले उपयोग किसने किया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था। और इन्होंने सामाजिक संरचना की तुलना मानवीय शरीर से की थी। और इन्होंने किस तरीके से इसे परिभाषित किया था संरचना को, इनका ये कहना था कि जिस तरीके से मानव शरीर के अंग होते हैं, ठीक है, शरीर के जो अंग होते हैं, हाथ, पैर, नाक, मुंह, ठीक है, ये सभी अलग-अलग होते हैं और ये सभी आपस में जुड़कर एक शरीर का निर्माण करते हैं, अलग-अलग होते हैं, अपने कार्य को करते हैं और आपस में जुड़ जुड़ते हैं और एक शरीर का निर्माण करते हैं। ठीक वैसे ही समाज में भी कई अंग होते हैं। अब ये अंग कौन-कौन से हैं? विवाह, आर्थिक व्यवस्था, सांस्कृतिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, ठीक है। तो ये सभी अंग अलग-अलग होते हुए भी अपने-अपने कार्यों को करते हुए एक व्यवस्था का निर्माण करते हैं, जिसको कि इन्होंने क्या कहा था, सामाजिक संरचना का नाम दिया था। तो यहाँ पर विचार हो जाएगा, ठीक है, विचार हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सामुदायिक विघटन की श्रेणी में सम्मिलित नहीं होता है? ऑप्शन है तलाक, निर्धनता, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार। सामुदायिक विघटन के अंतर्गत कौन सा नहीं आएगा? सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। सामुदायिक विघटन उसके अंतर्गत ही आएगा, ठीक है, सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत। और इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं जितने भी चैनल से नए लोग जुड़ रहे हैं या फिर जिन्होंने वीडियोस नहीं देखे हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तलाक हो जाएगा, ठीक है, तलाक हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। अच्छा, इलियट मेरिल ने सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन के बारे में क्या कहा था कि जो सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन होती है वो एक ऐसा, एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके, जिसके ज़रिए कोई ग्रुप होता है, उस ग्रुप के जो मेंबर्स होते हैं उनके बीच में जो रिलेशंस होते हैं वो समाप्त हो जाते हैं, उसको ही उन्होंने क्या कहा था, सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन कहा था। और अगर हम सामाजिक विघटन के प्रकार की बात करें कि टाइप्स कितने होते हैं, तो तीन तरह के होते हैं। एक तो होता है वैयक्तिक विघटन, ठीक है, पहला क्या हो जाएगा वैयक्तिक विघटन, दूसरा हो जाएगा सामूहिक विघटन और तीसरा हो जाएगा सामुदायिक विघटन। वैयक्तिक विघटन, सामूहिक विघटन और सामुदायिक विघटन, ये तीन प्रकार हैं सामाजिक विघटन के। तो ये याद रखिएगा, हो सकता है टाइप्स भी पूछ लिए जाएं।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कारक बाल अपराध का कारण है? विच्छिन्न परिवार, शिक्षा, व्यक्तित्व, संस्कृति। बाल अपराध का कारण पूछा जा रहा है, इसमें से कौन सा है? तो यहाँ पर ब्रोकन होम हो जाएगा, विच्छिन्न परिवार हो जाएगा। इसमें क्या होता है, ऐसे परिवारों में ज़्यादातर जो माता पिता होते हैं उनके बीच में झगड़ा देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मादक द्रव्य व्यसन का प्रमुख लक्षण है द्रव लेते रहने की अत्यधिक इच्छा या आवश्यकता तथा उसे किसी भी तरीके से प्राप्त करना, मात्रा बढ़ाने की प्रवृत्ति, द्रव्यों के प्रभावों का प्रभावों पर मनोवैज्ञानिक व शारीरिक निर्भरता, या फिर इनमें से सभी। मादक द्रव्य व्यसन का लक्षण क्या है प्रमुख, ये पूछा जा रहा है, बताइए क्या होगा यहाँ पर? ये सभी हो जाएंगे, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में आ, निर्धनता का कारण है? ठीक है, निर्धनता का कारण है ये पूछा जा रहा है, कौन निर्धनता का कारण है इनमें से? प्राकृतिक संसाधनों की कमी, प्राकृतिक विपत्तियां, कृषि का पिछड़ापन, या फिर ये सभी। तो ये सभी हो जाएंगे, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन संदर्भ समूह का अर्थबोध करता है? रेफरेंस ग्रुप के बारे में बात हो रही है। रेफरेंस ग्रुप हाइमैन ने सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट का यूज़ किया था और समाजशास्त्र में अगर पूछा जाता है कि संदर्भ समूह की अवधारणा किसने दी है समाजशास्त्र में, तो समाजशास्त्र में रॉबर्ट किंग मर्टन ने यह कॉन्सेप्ट दिया था, ठीक है। और ये ऐसा समूह होता है जिसका व्यक्ति सदस्य नहीं होता है लेकिन सदस्य बनना चाहता है। और संदर्भ समूह के का जो निर्माण का आधार था वो दो बताया था इन्होंने, मर्टन ने, एक तो आकांक्षा, दूसरा तुलनात्मक अभाव, तुलनात्मक अभावबोध या सापेक्ष वंचना या सापेक्षिक हीनता। ये दो आधार थे जिसके द्वारा समाज जो संदर्भ समूह है उसका निर्माण होता है। अब यहाँ पर संदर्भ समूह का अर्थ पूछा जा रहा है, जो मतलब कि क्या है इसमें। समूह जो सामाजिक सुधार करता है, एक समूह जो दूसरे से संघर्ष करता है, एक समूह जो दूसरे समूह पर दबाव डालता है, या फिर एक समूह जो दूसरे समूह के तौर तरीकों और जीवन शैली का अनुकरण करता है। इनमें से कौन सा विकल्प सही है संदर्भ समूह को जो परिभाषित कर रहा है? समूह जो सामाजिक सुधार करता है, एक समूह जो दूसरे से संघर्ष करता है, एक समूह जो दूसरे समूह पर दबाव डालता है, या फिर एक समूह जो दूसरे समूह के तौर तरीकों और जीवन शैली का अनुकरण करता है। क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन डी होगा। ठीक है, क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन डी होगा यहाँ पर राइट। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि परिवर्तन में मूल्य महत्वपूर्ण है? परिवर्तन में मूल्य को महत्वपूर्ण किसने माना है? ऑप्शंस है Max Weber, Karl Marx, Arnold Toynbee, Talcott Parsons. परिवर्तन में मूल्यों को महत्वपूर्ण किसने बताया? Max Weber, Karl Marx, Arnold Toynbee, Talcott Parsons options हैं। बताइए चलिए यहाँ पर क्या सही होगा? राइट क्या होगा यहाँ पर? टॉलकेट पार्सन्स होगा। टॉलकेट पार्सन्स ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो भी देख लेते हैं, जैसे कि the structure of social action, एक बुक का नाम क्या है? The structure of social action. Next book है essays on sociological theory, essays on sociological theory. फिर नेक्स्ट बुक है the social system, the social system ये इनकी बुक हो जाएगी। फिर इसके अलावा economy and society, economy and society ये हो जाएगी। फिर इसके अलावा social structure and personality, social structure and personality ये है। और लास्ट जो एक बुक है the system of modern societies, the system of modern societies. देखिए बुक्स कई सारी होती हैं और सबको याद करना ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन वही बुक, बुक्स याद करनी चाहिए, वही आपके एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट होती हैं, कोई भी एग्ज़ाम्स हो, जिसमें या तो उन्होंने कॉन्सेप्ट अपना दिया हो, ठीक है। जो थियरीज रहती हैं, सिद्धांत रहते हैं, कॉन्सेप्ट्स रहते हैं जिसमें समाजशास्त्रियों ने दिए हैं, वो महत्वपूर्ण होती हैं। और सबके जो प्रकाशन का वर्ष होता है, कब लिखी थी बुक उन्होंने, तो सबका भी याद करना ज़रूरी नहीं है। जो इम्पोर्टेंट बुक्स होती हैं केवल उन्हीं का याद करा करिए, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंस बुक्स थी पार्सन्स की। हालांकि बुक्स एंड ऑथर्स जो कि सोशियोलॉजी की इम्पोर्टेंट है, आ, इसके लिए अलग से क्लास ली गई है, प्लेलिस्ट में फोल्डर बना दिया गया है, काफ़ी वहाँ पर वीडियोस हैं सोशियोलॉजी के इंपॉर्टेंट बुक्स के नाम से, वहाँ से आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। और जितनी भी बुक्स बताई गई हैं उन्हें ज़रूर थोड़ा-थोड़ा करके आप लोग याद कर लीजिए, वे सभी बुक्स आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पार्सन्स होगा राइट। नेक्स्ट है, पार्सन्स के अनुसार व्यवस्था का निर्माण करने वाला तत्व क्या है? प्रकार, क्रिया, भूमिका, प्रस्तुति। व्यवस्था का निर्माण करने वाला तत्व पूछा जा रहा है, कौन सा है? प्रकार, क्रिया, भूमिका, प्रस्तुति। यहाँ पर राइट क्या होगा? सिक्सटीन्थ का यहाँ पर राइट क्या होगा? रोल, भूमिका है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने मत व्यक्त किया है कि संयुक्त परिवार वह आधारशिला है जिस पर हिंदू सामाजिक संगठन निर्मित है? संयुक्त परिवार वह आधारशिला है जिस पर हिंदू सामाजिक संगठन निर्मित है, ये किसके विचार हैं? Radhakrishnan, P N Prabhu, P V Kane, K M Panikkar options हैं। बताइए चलिए क्या होगा यहाँ पर राइट, क्या होगा? पी एन प्रभु, ठीक है, पी एन प्रभु है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन समूहों को औपचारिक और अनौपचारिक श्रेणियों में वर्गीकृत करता है? ऑप्शन है सोरोकिन, ऑगबर्न, मार्क्स, पेरेटो। यहाँ पर आप लोग बोगार्डस लिख लीजिए, ठीक है, बोगार्डस हैं, ये ऑप्शंस गलत हैं, ठीक है, बोगार्डस ने दिया था समूह के दो प्रकार, औपचारिक और अनौपचारिक समूह की बात किसने की थी? बोगार्डस ने की थी, ठीक है, ये याद रखिएगा, बोगार्डस का है। नेक्स्ट है, भूमिका को बुनियादी भूमिका, सामान्य भूमिका और स्वतंत्र भूमिका, इन तीन प्रकारों में किसने विभाजित किया है? S F Nadel, R Linton, J H Fischer, M Batten.
रोल की बात हो रही है, भूमिका को बुनियादी भूमिका, सामान्य भूमिका और स्वतंत्र भूमिका के रूप में किसने विभाजित किया है? ये तीन प्रकार किसने बताए हैं भूमिका के? Nadel, Linton, Fischer, M Batten options हैं। क्या हो जाएगा यहाँ पर? नाडेल, ठीक है, नाडेल ने किया है, एक सेकेंड, एम बैटन होगा, ठीक है, एम बैटन होगा। इन्होंने बुनियादी भूमिका, सामान्य भूमिका और स्वतंत्र भूमिका की बात की थी। लिंटन ने प्रदत्त भूमिका या अर्जित भूमिका की बात की थी। भूमिका के दो प्रकार, प्रदत्त और अर्जित भूमिका, या फिर आरोपित एवं अर्जित, इस तरीके से भी पूछा जाता है कि आरोपित और अर्जित भूमिका की बात किसने की है। प्रदत्त शब्द ना यूज़ करके आरोपित यूज़ किया है कई बार, तो लिंटन ने वो बताया है। फिलहाल यहाँ पर नाइनटीन्थ का एम बैटन राइट होगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों में किसने व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों की व्याख्या की है? Auguste Comte, Durkheim, Simmel, Weber. व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों की व्याख्या किसने की है, किसने बात की है? राइट क्या होगा यहाँ पर? दुर्खीम। दुर्खीम के जो कॉन्सेप्ट रहे हैं या थियरीज रही हैं, सोशल फैक्टर है, ठीक है, सामाजिक तथ्य है, समा धर्म का सामाजिक सिद्धांत दिया हुआ था इन्होंने, धर्म की उत्पत्ति का कारण टोटमवाद को बताया था, सामूहिक प्रतिनिधान की अवधारणा दी थी, सावयवी एकता और यांत्रिक एकता की भी इन्होंने बात की है, समाज में श्रम का विभाजन की इन्होंने बात की थी, आत्महत्या की जो थियरी थी वो इनकी थी, आत्महत्या के प्रकार इसमें उन्होंने बताए थे। ये सभी फैक्ट्स जो हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, इन्हें ध्यान में रखिएगा। और आगे आने वाले समय में ये जो थिंकर्स हैं वो सभी कंप्लीट कराए जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्न में से गलत कथन चुनिए। चलिए देखते हैं। ए क्या है, ए क्या कह रहा है, प्रकार एक आंशिक क्रिया द्वारा उस संपूर्ण क्रिया को दिया जाने वाला योगदान है जिसका कि वह एक भाग है। ऑप्शन बी कह रहा है प्रकारवाद एकता एक ऐसी दशा है जिसमें समाज व्यवस्था के सभी अंग अलग-अलग कार्य करते हैं। सी कह रहा है प्रकार किसी भी इकाई का वह योगदान है जो संपूर्णता को बनाए रखने में उसके द्वारा दिया जाता है। एंड डी कह रहा है प्रत्येक समाज व्यवस्था में एक प्रकार की एकता होती है जिसे प्रकार्यात्मक एकता के नाम से पुकारते हैं। क्या सही होगा यहाँ पर? गलत बताना है, कौन सा गलत है।
तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा, बाकी के सारे सही हैं। नेक्स्ट है, किसने सर्वप्रथम आर्थिक विनिमय तथा सामाजिक विनिमय में अंतर स्पष्ट किया है? J Frazer, Peter Blau, Holmes, Malinowski options हैं। सबसे पहले आर्थिक विनिमय और सामाजिक विनिमय में अंतर किसने किया है? राइट क्या होगा? राइट क्या होगा यहाँ पर? मेलिनोवस्की होगा, ठीक है, मेलिनोवस्की होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। और ट्रोब्रियंड द्वीपवासियों पर इनका अध्ययन रहा है, ठीक है। व्यक्तिवादी प्रकारवादी के अंतर्गत ये आते हैं। मानवीय आवश्यकताओं का इन्होंने सिद्धांत दिया था, तीन तरह की मानवीय आवश्यकताओं की बात की थी, या कह सकते हैं आवश्यकताओं के तीन प्रकार, प्राथमिक आवश्यकता, द्वितीयक आवश्यकता और तृतीयक आवश्यकता की बात किसने की है? मेलिनोवस्की ने की है। और इन सभी आवश्यकताओं को पूरा करने का जो साधन बताया है मेलिनोवस्की ने, वो कल्चर को बताया बताया है। संस्कृति मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन है, ये मेलिनोवस्की का कहना है। और इसके अलावा इनके विचार रहे हैं जादू, धर्म और विज्ञान में भी। जादू और धर्म को इन्होंने पवित्र और जो विज्ञान है, साइंस है, उसको अपवित्र बताया था। जादू के भी इन्होंने दो प्रकार बताए थे, एक तो बताया था वाइट मैजिक एंड दूसरा जो था ब्लैक मैजिक। वाइट मैजिक यानी सफ़ेद जादू जो कि दूसरों के कल्याण के लिए होता है, उनकी भलाई के लिए होता है, उसे सफ़ेद जादू कहा। और जो काला जादू है, ब्लैक मैजिक है, वो दूसरों को हानि कष्ट पहुँचाने के लिए किया जाता है, ये इन्होंने बताया था, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, गीता में वर्णित कर्म के तीन प्रकारों में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? सात्विक कर्म, राजसिक कर्म, मानसिक कर्म और तामसिक कर्म। क्या होगा यहाँ पर? कौन सा एक नहीं है? मानसिक कर्म, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा अंतः विवाह का उदाहरण है? अपनी ही जाति में विवाह, अपनी ही उपजाति में विवाह, किसी भी जाति में विवाह या फिर उच्च जाति में विवाह। अंतः विवाह का उदाहरण पूछा जा रहा है, कौन सा है?
राइट क्या होगा यहाँ पर? अपनी ही जाति में विवाह, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन मेहर का भुगतान करता है? चलिए देखते हैं, वधू के पिता द्वारा वर के माता-पिता को, या फिर वर के पिता द्वारा वधू के माता-पिता को, वधू द्वारा वर को, या वर द्वारा वधू को। मेहर का भुगतान इनमें से कौन करता है? मुस्लिम विवाहों में मेहर की व्यवस्था देखने को मिलती है। क्वेश्चन यही किया गया है, मेहर का भुगतान कौन करता है? तो यहाँ पर क्या होगा? वर द्वारा वधू को, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रिपीट हुआ है, घर घरेलू हिंसा महिलाओं की सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? 2003 में, 2005 में, 2007 में या फिर 2009 में? क्या होगा यहाँ पर सही? घरेलू हिंसा महिलाओं की सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? तो 2005 होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, समाज के अधिक समृद्ध या धनाढ्य वर्गों के सदस्यों द्वारा जो अपराध किए जाते हैं उन्हें कहा जाता है सफ़ेद पोश अपराध, नीला पोश, चोरी या फिर सेंधमारी। सफ़ेद पोश अपराध, white collar crime, option A यहाँ पर राइट हो जाएगा। सदरलैंड की अवधारणा है, ठीक है, सदरलैंड की अवधारणा है। उच्च प्रस्थिति प्राप्त व्यक्ति द्वारा जब गैर कानूनी जो कानूनी है, जो तौर कानून होते हैं, या हम कह लें ऐसे समझे गैर कानूनी तरीके से जो कार्य किया जाता है, वे सभी कार्य किसके अंतर्गत आते हैं? वाइट कॉलर क्राइम के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि टैक्स की चोरी करना, है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा। और क्राइम, अपराध, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है, इसका प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, वहाँ से आप इस टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं अपना। नेक्स्ट है, आज की निराश्रिता कल की वैश्या है, ये सही है कि गलत? अंशतः सही है, पूर्णतः सही है, अंशतः गलत है या फिर पूर्णतः गलत है?
तो अंशतः सही हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। पीजीटी के एग्जाम में ये आया था question. Next and last question है, निम्नलिखित में से सरकार द्वारा किया जाने वाला कौन सा प्रयत्न समाज कल्याण से संबंधित है? बड़े बड़े बांध और पुलों का निर्माण, राष्ट्रीय आय में वृद्धि, विस्थापितों के लिए आवास की सुविधाएं, बैंकों का राष्ट्रीयकरण। समाज का कार्य जो कि समाज कल्याण से संबंधित है वो बताना है। तो समाज कल्याण से संबंधित हो जाएगा विस्थापितों के लिए आवास की सुविधा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.